Hello dear students, myself Rajnesh Kumar. बच्चों, आज के इस वीडियो सेशन में हम क्लास टेंथ का साइंस का जो हमने चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट किया हुआ है, Chemical Reactions And Catalysts, उसका हम ये पार्ट नंबर थ्री करने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने केमिकल रिएक्शंस के टाइप्स पढ़े थे दो, कौन-कौन से? पहला टाइप हमने पढ़ा था एडिशन रिएक्शन और दूसरा पढ़ा था हमने डिकम्पोजिशन रिएक्शन। उसमें भी हमने उसके चार सब टाइप्स पढ़े थे। तो उसके आगे के रिएक्शंस हम कुछ देखेंगे आज। तो हमारा जो तीसरा रिएक्शन टाइप है वो है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ठीक है, इससे पहले कि हम इस डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पे आगे चलें, आपको थोड़ी सी मैं एक चीज रिवाइज करवाना चाहूंगा कि इससे पिछले वाले चैप्टर में, चैप्टर नंबर फाइव में हमने रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ी है। क्या होती है reactivity series? It is a sequence of elements, it is a sequence of mostly metals which are arranged in decreasing order of their reactivity. मतलब क्या है कि अलग-अलग जो मेटल्स हैं उनको उनके रिएक्टिविटी के घटते क्रम में हमने जचाया। तो सबसे ऊपर जो मेटल है वो सबसे ज्यादा रिएक्टिव है और उसके बाद धीरे-धीरे नीचे-नीचे जैसे हम प्रोग्रेस करते हैं तो रिएक्टिविटी घटती जाती है। ठीक है, तो उस सीरीज में आपको मैंने याद करने का एक तरीका भी बताया था। एक मैंने नाम बताया था professor Shyamchand Mazintl, P S C, professor Shyamchand Mazintl, M A Z I N T L. तो पी एस सी तीन ये हो गए और M A Z I N T L सात ये, तो सात और तीन दस, टेन एलिमेंट्स ऐसे हैं मेटल्स जो कि हमारे हाइड्रोजन के ऊपर आते हैं रिएक्टिविटी सीरीज में। ठीक है, तो पी एस सी में P for potassium, S for sodium, C for calcium, P S C potassium sodium calcium. फिर M A Z, M for magnesium, A for aluminium, Z for zinc. Z के बाद I N T L, I for iron, N for nickel, T for tin, L for lead. उसके बाद आता है हाइड्रोजन ग्यारहवें नंबर पे। हाइड्रोजन एकमात्र नॉन मेटल है इनमें गैसेस में। उसके बाद हाइड्रोजन के बाद में पांच और मैंने मेटल्स लिखवा रखे हैं जो हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव हैं। पर जितने भी मेटल्स होते हैं उनकी इलेक्ट्रॉन लूज करने की प्रॉपर्टी होती है, तो इलेक्ट्रॉन लूज करके पॉजिटिव आयन बनाते हैं, हाइड्रोजन भी इलेक्ट्रॉन लूज करके एच प्लस आयन बनाता है, तो मेटल जैसा गुण है। तो कोई मेटल जितना आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज करेगा उतना ज्यादा रिएक्टिव। तो पोटेशियम सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज करता है और हाइड्रोजन ग्यारहवें नंबर पे आ रहा है। इसके बाद में हाइड्रोजन के बाद में मैंने पांच लिखवाया, तो उसमें से हाइड्रोजन के जस्ट नीचे मैंने लिखवाया कॉपर, उसके बाद है मर्क्यूरी, फिर सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनियम। समझ में आ गया? तो, अ, ये हमारे लास्ट के तीन जो है ज्वेलरी मेटल्स हैं, नोबल मेटल्स हैं, आसानी से रिएक्ट नहीं करते, आसानी से कंपाउंड बनाना पसंद नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये जो रिएक्शन है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसको समझने के लिए हमको, अ, रिएक्टिविटी का ऑर्डर पता होना चाहिए। समझ में आ गया? तो रिएक्टिविटी सीरीज इस मामले में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, हमको ये पता है, अब पढ़ते हैं जो ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है क्या होता है। तो डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है विस्थापन, अपनी जगह से हटा देना। समझ में आ गया? अब कौन हटाएगा, किसको हटाएगा वो देखते हैं।
सिंपल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसके दो प्रकार हैं, पहला सिंपल डिस्प्लेसमेंट है, दूसरा डबल डिस्प्लेसमेंट है। तो सिंपल डिस्प्लेसमेंट में दो चीजें पार्टिसिपेट करती हैं, एक तो मेटल है और एक है किसी मेटल के सॉल्ट का एक्वियस सॉल्यूशन, मतलब मेटल का कोई भी सॉल्ट ले लो और वो सॉल्ट पानी में घुलना चाहिए। समझ में आ गया? So this reaction it is between a metal and an aqueous salt solution of another metal. ठीक है, अब ये जो दोनों मेटल इन क्वेश्चन, दोनों मेटल की बात हो रही है, इनमें से एक मेटल ज्यादा रिएक्टिव है, दूसरा है कम। ठीक, तो जो अधिक रिएक्टिव मेटल होता है वो, अ, सॉल्ट के अंदर से, सॉल्ट का जो सॉल्यूशन है उसके अंदर जो कम रिएक्टिव मेटल है उसको विस्थापित कर देता है, उसको हटा देता है, उसको आयंस में भेज देता है और खुद उसका स्थान ले लेता है, मतलब उसको डिपॉजिट कर देगा और खुद उसका स्थान ले लेगा। So what is this reaction? A reaction in which a more reactive metal displaces a less reactive metal from its aqueous salt solution. समझ में आ गया? एक अधिक रिएक्टिव मेटल जो है वो अपने से कम रिएक्टिव मेटल को उसके एक्वियस सॉल्ट सॉल्यूशन में से हटा देता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ज्यादा रिएक्टिव मेटल है वो तो सॉल्ट का हिस्सा बन जाता है और जो सॉल्ट के अंदर जो कम रिएक्टिव मेटल था उसको हटा देगा, वो नीचे डिपॉजिट हो जाएगा। इस प्रकार का रिएक्शन कहलाता है सिंपल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इसमें पार्टिसिपेट कौन करता है, एक मेटल और एक कंपाउंड जो कि सॉल्ट है, उसका सॉल्यूशन लिया हमने। ठीक, अब एक्वियस सॉल्ट सॉल्यूशन लिया है तो उसके कोई पानी का जो घोल है सॉल्ट का, मैं बता चुका हूं, फिजिकल स्टेट ए क्यू लिखेंगे। तो हमने ले लिया iron S for solid state में, तो चूरा ले लिया लोहे का, प्लस कॉपर सल्फेट हमारा ब्लू कलर का सॉल्ट है, उसका हमने वाटर में सॉल्यूशन बना लिया, ब्लू कलर का ही सॉल्यूशन मिलेगा। ठीक, अब अगर हम तुलना करें आयरन और कॉपर की, तो बच्चों आयरन जो है वो हाइड्रोजन के ऊपर आता है पोजीशन में और कॉपर आता है नीचे। ठीक है, तो आयरन कहीं अधिक रिएक्टिव है, सेवेंथ नंबर पे आता है। ठीक, आयरन कहीं अधिक रिएक्टिव है कॉपर से, तो क्या होगा, ये आयरन जो है ये कॉपर का स्थान ले लेगा, इलेक्ट्रॉन लूज करके कॉपर को हटा देगा वहाँ से, कॉपर जो है कॉपर आयन के रूप में उसको इलेक्ट्रॉन दे देगा, ये लूज करके कॉपर जो होता है सॉलिड रूप में डिपॉजिट हो जाएगा और आयरन जो है वो आयन बना करके सॉल्ट के साथ एसोसिएट हो जाएगा। तो क्या मिलेगा, F E S O four ferrous sulphate. ये जो सॉल्ट था कॉपर सल्फेट ये ब्लू कलर का था, जो आयरन सल्फेट या फेरस सल्फेट बन गया ये ग्रीन कलर का सॉल्यूशन है। समझ में आ गया, ग्रीन कलर का सॉल्ट है, तो सॉल्यूशन का जो कलर है वो ब्लू से कैसा हो जाएगा, ग्रीन, और ये इंडिकेशन है कि केमिकल रिएक्शन हुआ है, अलग प्रकार का कंपाउंड बन गया। तो copper sulphate changes into iron sulphate और copper is deposited at the bottom of the container. समझ में आ गया। तो iron, since it is more reactive than copper, it displaces copper from its aqueous salt solution. Copper हट जाएगा, आयरन उसकी जगह ले लेगा, तो iron becomes the part of the salt, the new salt, and copper is removed. Clear है? अच्छा, अगर मान लीजिए कॉपर यहाँ लेते, आयरन यहाँ लेते, तो FeSO4 salt का हिस्सा होता और आयरन ज्यादा रिएक्टिव है और कम रिएक्टिव कॉपर होता, तो कम रिएक्टिव वाला मेटल ज्यादा रिएक्टिव वाले को नहीं हटा सकता, ज्यादा रिएक्टिव वाला कम रिएक्टिव वाले को हटा सकता है। समझ में आ गया? तो रिएक्टिविटी यहाँ एक तरह से समझेंगे स्ट्रेंथ ऑफ रिएक्टिंग, रिएक्ट करने की जो होती है ना strength, how strongly an element can react. तो मेटल जितना आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे उतना ही तेजी से रिएक्ट करते हैं। ठीक, तो ज्यादा रिएक्टिव मेटल कम रिएक्टिव वाले को हटा पाता है, कम रिएक्टिव ज्यादा वाले को नहीं हटा पाता, मतलब, और ज्यादा रिएक्टिव मतलब रिएक्टिविटी सीरीज में हायर पोजीशन पे, ठीक है। So any metal having higher position in the reactivity series can displace another metal from its salt solution which has a lower position in the reactivity series. Clear है? तो ये सिंपल सी चीज ध्यान रखेंगे, उल्टा संभव नहीं है, ठीक। चलिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं हम। आ, तो कई सारे एग्जांपल है हमारे पास। Zinc plus FeSO4, zinc again it is more reactive than iron, zinc जो होता है आयरन से ऊपर आता है रिएक्टिविटी सीरीज में, ठीक। तो आयरन सल्फेट ग्रीन कलर का है, तो जिंक इसकी स्थान ले लेगा, Fe अलग हो जाएगा सॉलिड स्टेट में, और जिंक सल्फेट व्हाइट कलर का सॉल्ट है। क्लियर है? इसी प्रकार से कॉपर को मिलाया हमने HgCl2 mercuric chloride में, HgCl2, Hg का 2 प्लस चार्ज है, मर्क्यूरिक क्लोराइड, ठीक। तो कॉपर जो होता है मर्क्यूरी से जस्ट ऊपर आता है, तो ज्यादा रिएक्टिव हुआ, तो copper will displace mercury from its salt solution, तो CuCl2 बन जाएगा और Hg अलग निकल जाएगा लिक्विड फॉर्म में, मर्क्यूरी लिक्विड होता है मेटल, ठीक। इसी प्रकार से कॉपर को मिला दिया हमने सिल्वर नाइट्रेट AgNO3, तो Ag का चार्ज प्लस वन होता है, NO3 minus one, तो AgNO3 बन गया, ठीक है। अब सिल्वर जो होता है कॉपर से और भी नीचे आता है, दो स्टेप नीचे आता है, तो copper being more reactive than silver, it will displace silver from its salt solution. यहाँ कॉपर का चार्ज प्लस टू होगा, तो कॉपर नाइट्रेट क्या बनेगा, CuNO3 whole twice, Cu plus two NO3 minus one, तो अदला बदली हो गई और सिल्वर अलग निकल जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा वेसल के नीचे। समझ में आ गया? तो ये सारे के सारे एग्जांपल्स क्या है, सिंपल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के। तो इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पे कि एक तो कंपाउंड है सॉल्ट सॉल्यूशन और दूसरा मेटल है। मेटल यदि ज्यादा रिएक्टिव हुआ दूसरे मेटल से, सॉल्ट वाले मेटल से, तो उसको डिस्प्लेस कर देगा, खुद सॉल्ट का हिस्सा बन जाएगा, and the less reactive metal it is removed and deposited at the bottom of the vessel. Clear? चलिए नेक्स्ट हमारा है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अच्छा, पिछले वाला था सिंपल डिस्प्लेसमेंट, तो सिंपल डिस्प्लेसमेंट में एक मेटल और एक कंपाउंड पार्टिसिपेट करता है। इस पर्टिकुलर केस में दो अलग-अलग सॉल्ट सॉल्यूशन है, ये भी कंपाउंड है, दूसरा भी क्या होगा, कंपाउंड होगा इस पर्टिकुलर रिएक्शन में। तो इसका मतलब हम दो अलग-अलग मेटल के या कंपाउंड्स के सॉल्यूशन ले लेते हैं, एक्वियस सॉल्यूशन, दोनों को मिक्सअप करते हैं और मिक्सअप करने के बाद में हमको दो नई चीजें मिल जाएंगी। क्या मिल जाएंगी हमको? दो नए कंपाउंड्स मिल जाएंगे, और दोनों कंपाउंड्स में से क्या होगा, एक कंपाउंड ऐसा होता है जो इनसॉल्युबल फॉर्म में होगा, प्रेसिपिटेट फॉर्म में होगा, ठीक है कि नहीं क्या? और क्योंकि इस पर्टिकुलर रिएक्शन में प्रेसिपिटेट बनता है, इन रिएक्शंस को हम प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। So what is double displacement reaction? तो ध्यान देंगे, जैसे मान लीजिए ये वाला रिएक्शन सेकंड नंबर देख लेते हैं, बेरियम क्लोराइड सोडियम सल्फेट। अब होता क्या है, ये जो बेरियम है ना, बेरियम ये तो सल्फेट के साथ आएगा और सोडियम जो है किसके साथ आ जाएगा, इसके। मतलब क्या है, या तो इनके कैटायन बदल दो, मतलब पॉजिटिव वाला जो आयन है वो बदल दो, आपस में इंटरचेंज कर दो, और या फिर क्या कर दो, एनायन बदल दो, भाई क्लोराइड इधर आ जाए और सल्फेट इधर आ जाए। तो बेरियम का तो बनेगा सल्फेट और सोडियम का बनेगा क्लोराइड। तो हमने क्या सीखा यहाँ पे कि दो सॉल्ट सॉल्यूशन है एक्वियस, समझ में आ गया, अलग अलग सॉल्ट सॉल्यूशन है, ठीक है। वह जैसे इनको हम इंटरमिक्स करते हैं तो ये जो दोनों सॉल्ट थे ये आपस में अपने रेडिकल्स आयंस की अदला बदली कर लेते हैं, या तो कैटायन बदल जाते हैं आपस में या फिर एनायन बदल जाते हैं। तो इसको बोलते हैं mutual exchange of radicals, either they exchange anions और दे कैटायंस, ठीक है कि नहीं क्या। तो ये हो गया डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो क्या है double displacement reaction? A reaction in which, एक ऐसा रिएक्शन जिसमें कि two compounds mutually exchange their radicals, दो कंपाउंड्स आपस में एक दूसरे के साथ अपने अपने रेडिकल्स, रेडिकल्स मतलब होता है आयंस, एक्सचेंज कर लेते हैं इन एक्वियस सॉल्यूशन, और ये सॉल्यूशन स्टेट में ही होता है, ठीक है कि नहीं क्या। इस प्रकार का रिएक्शन कहलाता है डबल डिस्प्लेसमेंट। तो वाई डबल? बिकॉज यहाँ पे पिछले वाले केस में एक मेटल ने दूसरे को किक करके हटा दिया, खुद उसका जगह ले लिया, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, अगर ये बेरियम इसको किक करके हटा रहा है तो हाइड्रोजन भी तो हटा रहा है बेरियम को, तो इसका मतलब यहाँ पे सिर्फ एक्सचेंज है, म्यूचुअल एक्सचेंज है, आपसी एक्सचेंज है। ये इसको हटा रहा है तो वो भी तो हटा रहा है, तो दोनों तरफ डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, इसलिए क्या कहलाता है double displacement. Two compounds participate and दोनों एक दूसरे को म्यूचुअली डिस्प्लेस करते हैं। समझ में आएगा? चाहे तो कैटायन कैटायन को कर देता है, एनायन एनायन को कर देता है, ठीक है। और ऐसे रिएक्शंस में जो राइट हैंड साइड है, हमारे प्रोडक्ट साइड है, उसमें जो भी दो कंपाउंड बनेंगे ना नए, उसमें से एक कंपाउंड कम से कम सॉलिड अवस्था में प्रेसिपिटेट रूप में बनता है, और इसीलिए इन रिएक्शंस को हम क्या कहते हैं, प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस भी कहते हैं। तो देखो, in most of the double displacement reactions one of the products formed is in insoluble precipitate form. जो भी प्रोडक्ट बनते हैं उनमें से एक प्रोडक्ट ऐसा होता है जो इनसॉल्युबल है, प्रेसिपिटेट के रूप में है। हेंस, क्योंकि इसमें प्रेसिपिटेट बना, they are also called precipitation reaction. समझ में आ गया? इन रिएक्शंस को हम प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस भी कहते हैं। एसिड बेस रिएक्शन जो होते हैं वो भी डबल डिस्प्लेसमेंट के ही एग्जांपल है, लेकिन उसमें क्योंकि मेटल इन्वॉल्व नहीं होता तो वहां पे कोई प्रेसिपिटेशन नहीं होता। तो acid plus base gives salt plus water, वहां सब कुछ एक्वियस स्टेट में, सब कुछ सॉल्यूशन फॉर्म में है, तो वहां पे वो प्रेसिपिटेशन के एग्जांपल नहीं आते एसिड बेस रिएक्शन। तो उनकी हमने अलग कैटेगरी बना दी है, उनको डबल डिस्प्लेसमेंट के प्रकार ही है, बट उनकी हमने एक स्पेशल अलग कैटेगरी बना दी है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के अंडर रखेंगे उनको, ठीक है। तो यहाँ डबल डिस्प्लेसमेंट में नॉर्मली प्रेसिपिटेशन ही होंगे, ठीक है। तो देखिए बेरियम क्लोराइड, बेरियम का चार्ज प्लस टू होता है तो यहाँ टू लग गया, क्लोराइड माइनस वन, यहाँ वन, तो बेरियम क्लोराइड। सल्फ्यूरिक एसिड ले लिया हमने, तो हम नॉर्मली मेटल का सॉल्ट लेते हैं, लेकिन हाइड्रोजन भी क्योंकि हमने रिएक्टिविटी सीरीज में इंक्लूड किया है तो हाइड्रोजन के साथ कोई भी एनायन ले लेंगे तो एसिड बन जाएगा, ठीक है। एच सी एल ले सकते हैं, एच टू एस ओ फोर ले सकते हैं, एच एन ओ थ्री, कोई भी ले लेंगे, ठीक। चलो, तो बेरियम क्लोराइड को सल्फ्यूरिक एसिड के साथ ट्रीट किया तो बेरियम तो आ जाएगा इधर और हाइड्रोजन आ जाएगा इधर, तो H और Cl मिलके HCl बन जाएगा, दो दो है तो टू एच सी एल, और बेरियम सल्फेट हमारा प्रेसिपिटेट है, व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट है, समझ में आ गया। तो ये हमारा प्रेसिपिटेट हमेशा राइट साइड में दिखाने, कभी भी लेफ्ट हैंड साइड में प्रेसिपिटेट नहीं होगा। तो बच्चे कई बार गड़बड़ कर देते हैं, इन्वेंट करने बैठ जाते हैं रिएक्शंस को, और ये प्रेसिपिटेट लेफ्ट साइड में नहीं आना चाहिए, बेरियम सल्फेट यहां से स्टार्ट नहीं करेंगे, तो बेरियम का सल्फेट प्रेसिपिटेट, तो प्रेसिपिटेट ध्यान रख लेना कौन सा है, बेरियम क्लोराइड वाटर सोल्यूबल है, बेरियम सल्फेट इनसॉल्युबल है, ठीक।
उसके बाद हमारा जो रिएक्शन नंबर टू है, अगेन बेरियम क्लोराइड ले लिया हमने, इस बार हमने सॉल्ट सॉल्यूशन ले लिया कोई, तो ये भी एक्वियस है। सोडियम सल्फेट, सोडियम और पोटेशियम के कोई भी सॉल्ट वाटर सोल्यूबल है, समझ में आ गया। तो सोडियम सल्फेट वाटर सोल्यूबल है, दोनों आयनिक फॉर्म में है, तो बेरियम तो यहाँ आ जाएगा, तो बेरियम सल्फेट बनेगा, तो barium plus two, S O four minus two, तो B S O four balance हो गया। Sodium plus one, chloride minus one, तो एन ए सी एल आ जाएगा, और ये दो दो है क्योंकि, तो यहाँ पे टू लग गया, समझ में आ गया। और इसमें भी देखो ये तो एक्वियस फॉर्म में है और ये प्रेसिपिटेट फॉर्म में है, तो ये भी प्रेसिपिटेशन रिएक्शन हो गया। इसी प्रकार से सिल्वर नाइट्रेट, सिल्वर का एकमात्र सॉल्ट जो कि पानी में घुलता है वो है AgNO3, सिल्वर नाइट्रेट, और सिल्वर के chloride, bromide, iodide, AgCl, AgBr, AgI, ये सब प्रेसिपिटेट है, समझ में आ गया। तो सोडियम के मैंने बताया कि सारे सॉल्ट वाटर सोल्यूबल है, तो यहाँ हमने सोडियम का क्लोराइड ले लिया, अगले में ब्रोमाइड भी ले सकते हैं, आयोडाइड भी ले सकते हैं, NaCl, NaBr, NaI, कोई सा भी ले सकते हैं, AgNO3, ठीक, तो दोनों एक्वियस फॉर्म में। अब Ag तो आ जाएगा इधर, AgCl बनेगा, सोडियम आ जाएगा इधर, सबके वैलेंसी वन वन वन, Ag plus one, NO three minus one, Na plus one, Cl minus one, तो यहाँ पे कोई नंबरिंग लगेगा नहीं। तो Ag तो Cl और NaNO3। अब NaNO3 वाटर सोल्यूबल है एक्वियस, और AgCl प्रेसिपिटेट है सफेद कलर का। अब अगर मैं यहाँ पे NaBr ले लेता तो AgBr बन जाता, वो क्रीमिश कलर का प्रेसिपिटेट है। अगर मैं NaI सोडियम आयोडाइड ले लेता तो AgI बन जाता, वो डीप येलो ऑरेंज कलर का प्रेसिपिटेट है, समझ में आ गया। और यहाँ पे NaNO3 ही बनता जाएगा, तो AgNO3 प्लस NaCl या फिर NaBr या फिर NaI, तो यहाँ पे AgCl या फिर AgBr या फिर AgI प्रेसिपिटेट बनेंगे सॉलिड अवस्था में, अलग अलग कलर होगा सबका, इसका व्हाइट है, और NaNO3 एक्वियस फॉर्म में हमको मिल जाएगा। इसी प्रकार से कॉपर सल्फेट ब्लू कलर का सॉल्यूशन है, इसमें हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल दिया NaOH, तो Na तो आ जाएगा इधर, तो सोडियम सल्फेट बनेगा। अब सोडियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या बताओ, Na plus one S O four minus two, तो टू इधर लगेगा, वन इधर लगाने की जरूरत नहीं है, Na two S O four, और कॉपर जो है उसका हाइड्रोक्साइड बनेगा। कॉपर का चार्ज प्लस टू है, क्योंकि यहाँ पे SO4 का माइनस टू था, कॉपर का प्लस टू, तो कॉपर का तो प्लस टू, OH का माइनस वन, तो टू इधर लग जाएगा, वन लगाने की जरूरत नहीं है, तो copper hydroxide C U O H whole twice. तो ये कॉपर हाइड्रोक्साइड प्रेसिपिटेट है व्हाइट कलर का, ये क्या है, सॉलिड है, समझ में आ गया। तो ये हमारे क्या है, प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस या फिर डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस। बच्चों बहुत सारे जरूरी नहीं आपको डेफिनेशन, क्यों प्रेसिपिटेशन बोलते हैं, क्योंकि एक कंपाउंड जो है प्रोडक्ट वो इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट के रूप में बनता है इसलिए। और एक कम से कम सॉलिड एग्जांपल आपको याद रखना है, चाहे तो फर्स्ट वाला चाहे सेकंड वाला, शुरू के दो या AgNO3 वाला ले लो, कोई एक एग्जांपल आपको अच्छे से याद रखना है। AgNO3 वाले में बैलेंसिंग का कोई रगड़ा नहीं है, सिंपल सिंपल हमारे सारे ऑटोमेटिकली सेटिस्फाई हो जाता है, ठीक। चलिए अगला रिएक्शन टाइप देख लेते हैं हम, स्लो एंड फास्ट रिएक्शन। ये पर्टिकुलर कैटेगरी हमने बच्चों इस आधार पे बनाई है कि रिएक्शन को समाप्त होने में समय कितना लगता है। कुछ ऐसे रिएक्शंस हैं जो हमारे बिल्कुल एक सेकंड के करोड़वें हिस्से में भी समाप्त हो जाते हैं, they get finished as soon as they get started. समझ में आ गया।
फ्रैक्शंस में खत्म हो जाता है। इस प्रकार का रिएक्शन कहलाता है फास्ट, एक्सट्रीमली फास्ट हो सकता है, इंस्टेंटेनियस, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन, ठीक है। देन कुछ ऐसे रिएक्शंस हैं जो कुछ सेकंड्स में, मिनट्स में खत्म होते हैं, तो सेकंड्स तक भी चलो फास्ट ही माना जाता है, कुछ मिनट लग रहा है या घंटे लग रहे हैं वो स्लो रिएक्शन की कैटेगरी में आ जाते हैं, और कुछ ऐसे हैं जिनको हफ्ते, महीने, साल भी लग सकते हैं, वो होते हैं वेरी स्लो। समझ में आ गया? अलग अलग कैटेगरीज हैं, क्लियर है? सो देखेंगे स्लो रिएक्शंस क्या होते हैं। तो there are certain reactions which may take minutes, तो समझ में आ गया, सेकंड से अंदर अंदर fast, second, micro second, milli second, ये तो फास्ट, तो सेकंड के बाद मिनट, बड़ी जो यूनिट्स हैं वो स्लो में आते हैं। तो these are the reactions which may take minutes, hours और इवन डेज, हफ्ते, महीने भी लग सकते हैं to get completed. Such reactions are called slow reactions, ठीक है। तो कुछ एग्जांपल्स इसमें देख लेते हैं। रस्टिंग ऑफ आयरन, ये काफी स्लो है, हफ्ते लग जाते हैं, कई दिन लग जाते हैं जंग लगने में। एस्ट्रिफिकेशन, एस्ट्रिफिकेशन क्या होता है? कोई भी अल्कोहल और किसी भी ऑर्गेनिक एसिड, ये मैंने सोप वाले केस में बताया था। तो any acid plus any alcohol, any acid plus any alcohol, they react to form an organic compound, जिसको कि हम क्या बोलते हैं, एस्टर बोलते हैं, ठीक है। तो ये काफी स्लो प्रक्रिया है और इसको तेज करने के लिए हमको कोई कैटलिस्ट का यूज करना पड़ता है, ठीक है। इसी प्रकार से जो हमारे थर्मल डिकम्पोजिशन है, जहां पे कि हम क्या है, हीट दे करके किसी भी सब्सटेंस को तोड़ते हैं, तो वो भी क्या होता है, स्लो रिएक्शन होता है, और इसको की काफी स्लो है तो कैटलिस्ट के प्रेजेंस में इसको तेज करवाया जाता है। तो ये कुछ हमारे एग्जांपल्स हो गए। Rusting of iron, it is quite slow, कई हफ्ते लग सकते हैं। Esterification, acid plus alcohol, it will form ester, जो कि फ्रूटी स्मेल वाले सब्सटेंसेस हैं, organic compounds, and plus water बन जाएगा। थर्मल डिसोसिएशन मतलब हीट देकर के तोड़ना काफी स्लो होता है, ये कैटलिस्ट के प्रेजेंस में थोड़ा सा तेज किया जा सकता है, ठीक है। चलिए, रस्टिंग वाला रिएक्शन मैंने लिखा है, एस्ट्रिफिकेशन का भी रिएक्शन लिखा है, KClO3 वाला भी लिखा है। तो कोई भी एग्जांपल आप एक दो करना चाहो तो कर सकते हैं। रस्टिंग के लिए बच्चों, आयरन की रस्टिंग के लिए हमको ऑक्सीजन की जरूरत है और वाटर, मॉइस्चर और एयर दोनों के प्रेजेंस में रस्टिंग होती है। और रस्टिंग होता है हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड Fe2O3 और साथ में तीन H2O लगेगा। तो ये फॉर्मूला आप अच्छे से याद रख लेंगे। जितने पानी लगेंगे, तो एक काम करते हैं, पहले रस्ट बना लेते हैं। तो आपको कुछ बैलेंसिंग नहीं करनी, Fe लिख लो, O2 लिख लो, H2O लिख लो और फॉर्मूला लिख लो। फेरिक ऑक्साइड, अच्छा फेरिक में आयरन का वैलेंसी प्लस थ्री है ऑक्सीजन स्टेट, ठीक है, और ऑक्सीजन का माइनस टू है, तो Fe plus three minus two, तो टू इधर लगेगा, थ्री इधर लगेगा, Fe2O3 और डॉट थ्री एस टू। ये कुछ fixed number of water molecules हैं जो कि केमिकली चिपक जाते हैं किसी भी एनहाइड्रस सॉल्ट से, इसको बोलते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, और यही वो पानी के मॉलिक्यूल्स हैं जो इसको ब्राउनिश कलर देते हैं। तो इसको पढ़ेंगे हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड या हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड, ठीक है। अब अगर हम बैलेंस करें तो देखो पानी टोटल, देखो यहाँ पे ऑक्सीजन कितने हैं, तीन, तीन ही हो गए ऑक्सीजन, ठीक है, और, अ, चलो हाइड्रोजन से चेक कर लेते हैं। हाइड्रोजन यहाँ पे देखो थ्री टू जा कितना हो गया, सिक्स हो गया, थ्री टू जा कितना हो गया, सिक्स हो गया, ठीक। और ऑक्सीजन कितने हैं यहाँ पे, थ्री, मतलब ये अगर टू ना देखें हम, सपोज टू ना देखें हम, तो ऑक्सीजन थ्री और ये ऑक्सीजन कितना हो गया, थ्री, तीनों तीन हो गए छह ऑक्सीजन। अच्छा यहाँ पे देखो ओ टू यहाँ पे भी है, ओ टू यहाँ पे भी लिखा है और ओ यहाँ पे भी लिखा है, ठीक। अब छह ऑक्सीजन कैसे बांटेंगे, यहाँ तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। दूसरी जरूरी बात, हाइड्रोजन चेक कर लेते हैं, हाइड्रोजन तो एक ही जगह है ना, तो ऑक्सीजन से ना स्टार्ट करके हाइड्रोजन से स्टार्ट करेंगे। तो गौर से सुनना, यहाँ पे थोड़ा सा टेढ़ा है ये काम। हाइड्रोजन यहाँ पे है हमारा कितना, छह, भाई थ्री टू का कितना हो गया, सिक्स हो गया हाइड्रोजन। तो ये सिक्स करने के लिए यहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा, टू के साथ यहाँ कितना लगाना पड़ेगा, थ्री लगाना पड़ेगा। समझ में आ गया। तो शुरू में हम क्या लगाएंगे, मैं इसको थोड़ा सा हाँ, चलो ये तो इमेज है, होगा नहीं, सेलेक्ट होगा नहीं, तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, शुरू में एक बार थ्री लगा देंगे, ठीक है। इस सिक्स की जगह क्या लगा देंगे, थ्री, थोड़ा सा रिमेंबर कर लेंगे, थ्री। अब यहाँ थ्री लगाने से ऑक्सीजन ये थ्री हो गए और दो ये बचे, मैंने भी ये थ्री नहीं लगाया, तो थ्री और टू फाइव हो गया, तो यहाँ तो ऑड हो गया, ये तो ऑड हो गया ना, ऑड नंबर ऑफ ऑक्सीजन। जबकि यहाँ पे देखो थ्री ये रहे और थ्री ये रहे, यहाँ छह है, और जबकि यहाँ पांच हो जाएगा, क्योंकि देखो यहाँ थ्री लगाने पर तीन ऑक्सीजन ये हो गए और दो ये पांच, तो इस तरफ ऑड है। ऑड इसके कारण है कि इसके कारण है, इसके कारण ऑड है, समझ में आया? क्योंकि यहाँ थ्री लगा था ना, और यहाँ पे तो पहले से इवन है ओ टू, तो इसके कारण ऑड है, तो इसको और टू से इंटू करेंगे ताकि इवन बन जाए। तो पहले से थ्री लगा हुआ है तो और टू से इंटू करेंगे तो थ्री टू से कितना हो जाएगा, सिक्स हो गया, तो यहाँ सिक्स वाटर हो गया। अब सिक्स वाटर हो गया तो टोटल ऑक्सीजन देखो यहाँ पे कितने हो गए, ये हाइड्रोजन देख लो, हाइड्रोजन यहाँ हो गए एक दर्जन। अब एक दर्जन हो गया तो यहाँ तो सिक्स ही है, तो यहाँ टू से इंटू करेंगे तो यहाँ पे भी एक दर्जन हो जाएगा, तो हाइड्रोजन इस प्रकार से बैलेंस हो गए। अब ऑक्सीजन देखें तो ऑक्सीजन यहाँ पे देखो छह तो इसमें लगे हुए हैं और छह यहाँ लगे हुए हैं, यहाँ पे अभी तक हमने कोई भी नंबर नहीं लगाया है, ठीक है कि नहीं क्या, छह यहाँ लगे हुए हैं और यहाँ पे टू ही था सिर्फ, ठीक है कि नहीं क्या, यहाँ पे टू ही था। तो अभी अगर यहाँ ऑक्सीजन देखें हम तो यहाँ पे देखो टू लग चुका है यहाँ पे, तो टू थ्री सिक्स और थ्री नाइन ऑक्सीजन है, तो नाइन में से छह तो इधर आई गए, टू थ्री सिक्स और सॉरी ये भी तो सिक्स है ना, छह और छह बारह हो गए भाई, ये थ्री जो है ना तीन एस टू ओ दो बार लेने अपने को, तो टू थ्री सिक्स ये इसके साथ भी इंटू होगा, समझ में आ गया भाई। F E two O three dot three S two O, F E two O three dot three S two O, तो कुल मिला के क्या है कि तीन और तीन छह वाटर मॉलिक्यूल्स हो गए, तो छह तो ऑक्सीजन उसके हो गए, छह ऑक्सीजन उसके हो गए और दो मॉलिक्यूल इसके हैं एफ ई टू ओ थ्री के, तो छह ऑक्सीजन इसके, तो बारह ऑक्सीजन हो गए, तो बारह में से देखो छह तो इधर आ गए, तो इधर भी छह होने चाहिए, तो यहाँ पे टू थ्री लगाएंगे तो छह और छह बारह से हो जाएगा। और कुल मिला के आयरन कितने हो गए, चार हो गए, टू टू फोर, तो यहाँ फोर लगा देंगे। तो रफ में आप एक बार करके देख लेना, नहीं आएगा तो बोर्ड पे एक बार और समझा देंगे, ठीक है। तो ये hydrated ferric oxide rusting very slow, हफ्ते लग सकते हैं। उसके बाद ये हमारा इथेनोइक एसिड या फिर acetic acid, C S three C double bond O O H, ये ऑर्गेनिक एसिड है, सी ओ एच ग्रुप वाला, दो कार्बन का, और दो कार्बन का मैंने अल्कोहल ले लिया, C S three C S two O H, ethanol है, इथेनोइक एसिड।
इथेनॉल और ये इथेनॉइक एसिड, ठीक है कि नहीं क्या? अब दोनों का रिएक्शन कराते हैं तो ये जो एसिड है इसमें से OH निकलता है और अल्कोहल में से H निकलता है, तो CH3 C double bond O, ये OH और H मिलके वाटर बना देगा, फिर O CH2 CH3, तो CH3 C double bond O ये तो आया एसिड से, और फिर OH और H हट गया और यहां से अल्कोहल वाले से O CH2 CH3 ये आ गया, तो ये चीज कहलाता है एस्टर, फ्रूटी स्मेल वाला सब्सटेंस है इथिल इथेनोइट, नेमिंग हम बाद में सीखेंगे, ठीक। और साथ में क्या बनेगा, वाटर। तो ये भी बहुत बहुत स्लो प्रक्रिया है। अगर इसको मैं किसी मिनरल एसिड के प्रेजेंस में करूं, मिनरल एसिड जिस जो H प्लस आयन वाला एसिड होता है, तो ये रिएक्शन थोड़ा सा तेज हो जाएगा। इसी प्रकार से हम कैटालिटिक डिकम्पोजिशन में ये रिएक्शन देख चुके हैं, KClO3 को हीट करते हैं तो बहुत स्लो होता है, और MnO2 as a catalyst उसके प्रेजेंस में करेंगे तो ये रिएक्शन थोड़ा सा तेज हो जाता है। तो ये थर्मल डिकम्पोजिशन है, KCl अलग हो जाएगा, ऑक्सीजन अलग हो जाएगा, तो बैलेंसिंग मैं पहले ही बता चुका हूं, ठीक है। ऑक्सीजन यहाँ पे O2 बनाएंगे पहले, ठीक है, और यहाँ पे KClO3 लिखा तो ऑक्सीजन यहाँ पे 3 है, ऑक्सीजन यहाँ पे 3 है, और राइट साइड में ऑक्सीजन क्या है, 2 है, तो यहाँ पे ऑड है तो इसको 2 से 2 कर देंगे, तो ये 6 हो गया, तो यहाँ पे 2 3 कर देंगे तो 6 हो जाएगा, और KCl यहाँ पे 2 हो गए तो यहाँ पे भी क्या लगा देंगे 2, ठीक। तो इसको MnO2 catalyst के एब्सेंस में, मैंगनीज डाइऑक्साइड कैटलिस्ट के एब्सेंस में करेंगे तो बहुत ही स्लो प्रक्रिया है, समझ में आ गया। तो ये थे एग्जांपल्स हमारे स्लो रिएक्शंस के, इसको तो आधे घंटा या उससे भी ज्यादा समय लग सकता है, ठीक। Then there are reactions which take place very quickly, बहुत तेजी से होते हैं। कितना तेजी से, सेकंड्स में या इवन फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स। तो the reactions which get completed quickly within a matter of seconds, या तो कुछ सेकंड्स में, क्षणों में हो जाए या एक सेकंड के बहुत छोटे से हिस्से में हो जाए, हजारवा, लाखवा, करोड़वा हिस्सा भी हो सकता है, तो फास्ट रिएक्शन कहलाते हैं। Some reactions like combustion of petrol, LPG, potassium nitrate, ये बारूद में यूज होता है, पटाखों में यूज होता है पोटेशियम नाइट्रेट, KNO3, ठीक। तो पेट्रोल हो गया, एलपीजी हो गया, पोटेशियम नाइट्रेट जो बारूद होता है, ये बहुत तेजी से जलते हैं, तो ये सारे के सारे फास्ट रिएक्शन की कैटेगरी में आते हैं, जो जलने वाले अभिक्रियाएं हैं, ठीक है, combustion reactions. Some reactions like neutralisation reaction, और ये जो एसिड बेस्ड रिएक्शन होते हैं ये हमारी प्रकृति के सबसे तेज रिएक्शन है। एक तो न्यूट्रलाइजेशन और हमारा जो सिंपल डिस्प्लेसमेंट है, इंस्टेंट रिएक्शंस हैं, मिलाते ही खत्म हो जाते हैं। तो some reactions like neutralization reactions between a strong acid and strong base are so fast that they get completed within 10 raised to minus 10 second, मतलब एक सेकंड का 1000 करोड़वां हिस्सा, उतने में ही ये खत्म हो जाते हैं। If one second is divided into 1000 crore parts, उतने छोटे से समय में, अंतराल में ये रिएक्शंस खत्म हो जाते हैं। तो बहुत बहुत तेज, प्रकृति के सबसे तेज रिएक्शन है neutralisation reaction, strong acid strong base के बीच में। These are the fastest reactions occurring in nature. तो प्रकृति के सबसे तेज रिएक्शंस हैं। और जो प्रेसिपिटेशन रिएक्शन बताया मैंने, डबल डिस्प्लेसमेंट, वो भी बहुत तेज होते हैं। तो most precipitation reactions that involve ions in aqueous form are extremely fast. और आयंस का मतलब होता है एक्वियस सॉल्यूशन है सॉल्ट के, दो अलग अलग सॉल्ट सॉल्यूशन ले ले, जैसे मिला है मिलाते ही इंस्टेंटली खत्म हो जाता है, कलर चेंज हो जाता है या प्रेसिपिटेट बन जाता है। तो ये रिएक्शन भी बहुत बहुत तेज होते हैं, they are extremely fast. Clear है?
तो ये लो NaOH और HCl, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस है, HCl acid है, दोनों स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड है, इनको मिलाया तो ये लगभग ten to minus ten second में खत्म, NaCl salt बन जाएगा और वाटर बन जाएगा। तो ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का एग्जांपल हो गया। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। तो स्लो फास्ट रिएक्शन था ये हमारा। अगला हमारा endothermic and exothermic reaction. Endothermic reaction वो होता है जिसमें हीट एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन वो होता है जिसमें हीट एनर्जी बाहर निकलती है। ठीक, तो exothermic reaction, reactions in which heat energy is given out are called exothermic reaction. Heat energy release होती है। ठीक, तो डेल्टा एच मैं बताया था इंथैल्पी ऑफ रिएक्शन पॉजिटिव होगा, प्रोडक्ट साइड में इसको लिखते हैं तो राइट हैंड साइड में लिखेंगे प्लस की एनर्जी, और एंडोथर्मिक में हम माइनस की एनर्जी लिख देंगे। ठीक है कि नहीं? क्या एग्जांपल्स क्या है? Reaction of quick lime, reactions of quick lime. Quick lime मतलब होता है चूना, चूने को पानी में डाला तो क्या होगा? चूने को पानी में डाला तो पानी के साथ तेजी से रिएक्ट करता है विगरसली, और खूब सारी हीट एनर्जी बनती है, और हीट के साथ में हमारा क्या बनेगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। समझ में आ गया? लाइम वाटर भी बोल सकते हैं, स्लेकड लाइम भी बोल सकते हैं। ठीक है, so lime when reacted with water we get calcium hydroxide, और खूब सारी एनर्जी निकलती है जिससे कि पानी उबलने लगता है। तो ये रिएक्शन आपने देखा भी होगा, कली बोलते हैं इसको नॉर्मली, कली में खूब सारा पानी डालते हैं तो पानी उबलने लगता है, बुलबुले निकलते हैं बहुत तेजी से। ठीक है, तो ये एक्सट्रीमली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। इसके अलावा कोई भी कंबशन प्रक्रिया, कंबशन मतलब होता है दहन की प्रक्रिया जिसमें ऑक्सीजन के प्रेजेंस में किसी भी ईंधन को जला दो। अब ईंधन नॉर्मली हमारे कार्बन कंपाउंड्स होते हैं, देखो मीथेन जो कि बायोगैस का इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके बाद ये हमने लिया ब्यूटेन C four H ten, चार कार्बन का कंपाउंड है, गैसियस कंपाउंड है। ये हमारा एलपीजी का मेन कंपोनेंट है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस का मेन कंपोनेंट है ब्यूटेन, 80 टू 90% ब्यूटेन ही होता है। ठीक है, और उसके बाद हमारा ethanol C two H five O H, ethanol, ये भी बहुत अच्छा ईंधन है, स्पिरिट लैंप में यूज होता है, ठीक है, तो ये जितने भी कार्बन कंपाउंड्स है भाई, जो कार्बन और हाइड्रोजन के बनते हैं उनको हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। तो देखो कार्बन हाइड्रोजन, कार्बन हाइड्रोजन, यहाँ पे कार्बन हाइड्रोजन के अलावा ऑक्सीजन भी है, ऑक्सीजन खुद जलेगा लेकिन कार्बन हाइड्रोजन जलेगा, ऑक्सीजन नहीं जलता है। ठीक है ना, तो ये जितने भी हाइड्रोकार्बन हैं ये सब जलने के बाद में दो प्रकार के कंपाउंड से बनाएंगे। पहले तो अलग होंगे कार्बन हाइड्रोजन, कार्बन जलेगा ऑक्सीजन के प्रेजेंस में CO2 बनाएगा, हाइड्रोजन जलेगा वाटर बनाएगा। समझ में आ गया? तो कार्बन का ऑक्साइड और हाइड्रोजन का ऑक्साइड अलग से बनेगा। तो सिर्फ ये दो चीजें बनने वाली, बैलेंस बाद में करेंगे और साथ में हीट पक्का पक्का निकलेगी। तो डेल्टा एच क्या हो जाएगा? Positive. So combustion of methane, butane and ethanol. अब CH4 plus O2 balancing बाद में करना, क्या बनेगा? C और H है तो CO2 plus water बना देना। अब बैलेंसिंग कैसे करेंगे? यहाँ पे एक कार्बन है, ये सारे कार्बन CO2 बनाएगा, तो एक कार्बन है तो एक ही CO2 बनेगा। ठीक, ओके। और सारे हाइड्रोजन वाटर में जा रहे हैं, तो देखो हाइड्रोजन यहाँ पे टोटल चार है, तो यहाँ पे हाइड्रोजन सारे इधर है तो ये टू है, तो यहाँ टू से इंटू करना पड़ेगा ताकि चार हो जाए। अब ऑक्सीजन चेक कर लो, इधर ऑक्सीजन दो और इधर दो, दो दो चार हो गया, तो यहाँ टू को टू से इंटू करना पड़ेगा। तो ये हमारा पहला बैलेंस हो गया। साथ में प्लस हीट लिख देंगे एक्सोथर्मिक रिएक्शन में। ये हमारा ब्यूटेन है, C four H ten plus oxygen बाद में देख लेंगे कितना लगा, आ, वही सी ओ टू और वाटर बनेगा।
अब देखेंगे कार्बन कितने चार, तो यहाँ पे शुरू में लगा देंगे चार CO2, कितना लगा देंगे, फोर कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है कि नहीं क्या। उसके बाद हाइड्रोजन देखेंगे, यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है टोटल, ये टू अभी लगा नहीं है, ठीक है। हाइड्रोजन कितना है टेन, तो यहाँ पे क्या कर देंगे फाइव लगा देंगे। तो यहाँ हमने फोर लगाया था, यहाँ हमने क्या लगाया था फाइव लगाया था। अब मैं बताऊंगा डबल कैसे हो गया, फोर था फाइव था। अब ऑक्सीजन काउंट करेंगे, ऑक्सीजन यहाँ फाइव और यहाँ पे कितना था फोर टू एट, तो एट और फाइव कितना हो गया थर्टीन हो गया, थर्टीन हो गया। तो राइट साइड में थर्टीन ऑक्सीजन है, ये तो ऑड हो गया, और इस तरफ तो इवन है, देखो दो, तो ऑड को पहले मेरे को इवन करना पड़ेगा, थर्टीन है ना, तो थर्टीन को क्या करना पड़ेगा, इवन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे या तो मैं क्या कर दूं, देखो इस तरफ राइट साइड में थर्टीन ऑक्सीजन है, तो मेरे को यहाँ टू को मैं किससे इंटू करूंगी थर्टीन बन जाए, तो थर्टीन बाई टू से इंटू करना पड़ेगा, तो यहाँ फ्रैक्शन में लिखना पड़ेगा, समझ में आ गया। बाई टू को यदि मैं थर्टीन बाई टू से इंटू कर दूं, थर्टीन बाई टू, तो थर्टीन बाई टू होता है साढ़े छह, तो साढ़े छह टू का कितना हो गया थर्टीन हो गया, तो ऐसे बैलेंस हो जाएगा। लेकिन सिक्स पॉइंट फाइव या थर्टीन बाई टू अगर हमको फ्रैक्शन में नहीं चाहिए तो क्या कर देंगे, टू से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे पूरी इक्वेशन को, समझ में आ गया। तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो यहाँ टू आ गया, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो थर्टीन बाई टू को टू से किया तो थर्टीन आ गया, इसको टू से मल्टीप्लाई किया फोर था तो फोर टू एट हो जाएगा, और इसको टू से किया तो टेन हो जाएगा, समझ में आ गया। तो हम फ्रैक्शन में छोड़ भी सकते हैं या टू से मल्टीप्लाई कर लो। इसी प्रकार से ethanol C two H five O H, यहाँ पे देखेंगे कार्बन दो है तो दो सी ओ टू लग गया। हाइड्रोजन देखो पांच और एक छह, तो छह हाइड्रोजन के लिए टू थ्री कर दिया तो थ्री हो गया, तो ये सेट हो गया बिल्कुल। अब सिर्फ ऑक्सीजन मैच करना है, ऑक्सीजन देखो यहाँ पे टू टू जा फोर और थ्री सेवन, अब सेवन में से अल्कोहल में तो एक आ गया, तो छह और बच गया, तो यहाँ छह करने के लिए टू थ्री जा करना पड़ेगा, समझ में आ गया। तो इस प्रकार से बैलेंसिंग आप अच्छे से रफ में ट्राई करना, नहीं आए को तो वापस आप लोग पूछ सकते हो, ठीक है। तो बैलेंसिंग एक बार फिर समझा सकते हैं। तो ये था हमारा एक्सोथर्मिक रिएक्शन, जहां पे हीट एनर्जी निकलती है, डेल्टा एच पॉजिटिव होता है, राइट साइड में लिखा जाएगा, ठीक, ओके। उसके बाद एंडोथर्मिक रिएक्शंस, ये वो रिएक्शंस है जिसमें हीट एनर्जी क्या होती है, ये वो रिएक्शन है जिसमें हीट एनर्जी क्या होती है, एब्जॉर्ब होती है, ठीक है। तो reactions in which heat energy is absorbed, all thermal decomposition reactions are endothermic reactions, ठीक है कि नहीं क्या। वो सारे रिएक्शंस जिनमें कि हम क्या हीट दे करके उसको डिकम्पोज करते हैं वो क्या कहलाता है, एंडोथर्मिक रिएक्शंस कहलाते हैं, ठीक है। तो हमने देखा था पहले जो मेटल के कार्बोनेट या फिर बाइकार्बोनेट होते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, हीट करने से डिकम्पोज होकर ऑक्साइड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो ये हो गए एंडोथर्मिक। तो dissolution of ammonium chloride in water, तो एक तो वो हो गए थर्मल डिकम्पोजिशन। उसके अलावा बहुत सारे ऐसे सॉल्ट्स होते हैं जिनको पानी में घोल दें हम तो एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं। तो एग्जांपल मैं बता दूं, अमोनियम क्लोराइड एक सॉल्ट है NH4Cl, जैसे इसको पानी में घोलते हैं ना तो घुलने के लिए ये हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करता है। कहां से लेगा समझेंगे। सपोज हमने एक टेस्ट ट्यूब में क्या ले लिया, अमोनियम क्लोराइड ले लिया पाउडर्ड फॉर्म में, इसमें हमने पानी डाला, पानी को उसको शेक कर दिया, घुल गया। तो शेक करने के बाद जैसे वो घुलेगा ना तो टेस्ट ट्यूब की वॉल में से हीट खींचेगा वो, तो टेस्ट ट्यूब की वॉल ठंडी हो जाएगी। टेस्ट ट्यूब की वॉल हमारे हाथों में, हमारे हाथों के संपर्क में, हमारे हाथों से हीट एनर्जी खींचेगा तो हमारे हाथ को ठंडा महसूस होगा। समझ में आ गया? तो टेस्ट ट्यूब क्या होती है, वी फील इट कोल्डर, वो ठंडी हो जाती है। तो ये शो करता है कि घुलने की प्रक्रिया में हीट एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है। समझ में आ गया? और रिलीज होगी तो टेस्ट ट्यूब गर्म हो जाएगी। चूना ले लेंगे, पानी डाल देंगे टेस्ट ट्यूब के अंदर, तो जो भी हीट एनर्जी निकलेगी उससे टेस्ट ट्यूब गर्म हो जाएगी, यहां पे ठंडी हो जाएगी। समझ में आ गया? इसी प्रकार से ग्लूकोज, आप कभी देखो चीनी की फांकी मारी होगी आप लोगों ने तो बस मीठा ही लगता है, लेकिन कभी आप ग्लूकोज की फांकी मारना तो गले में ठंडक मिलती है। इसी प्रकार से आप विक्स खाते हो, विक्स में कंपोनेंट आता है ऐसा जो हमारे गले में हमारे सलाइवा के साथ वाटर के साथ घुल के ठंडक देता है, तो सांस ठंडी ठंडी लगती है, हमारा गला ठंडा हो जाता है। समझ में आ गया? तो इसी प्रकार से ग्लूकोज अगर पानी में घुलता है तो वो भी हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करता है। इसी प्रकार से एक आर्टिफिशियल स्वीटनर है, ठीक है, ये हमारे च्युइंगम और कई टॉफीज चॉकलेट्स में डाला जाता है, जाइलिटॉल, ये भी जब पानी में घुलता है तो ये भी क्या करता है, हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, ठंडक देता है ये, ठीक है कि नहीं? तो ये है कुछ हमारे एग्जांपल्स किसके, एंडोथर्मिक रिएक्शन के। तो ये मैंने थर्मल डिकम्पोजिशन वाला एग्जांपल लिखवा दिया है। कैल्शियम कार्बोनेट ले लिया, उसको हीट दिया, स्ट्रांगली हीट किया तो हीट एब्जॉर्ब करेगा, कैल्शियम ऑक्साइड बन जाएगा और साथ में CO2 बन जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और ये बैलेंस्ड ही है, ठीक है। और यहाँ पे डेल्टा एच देखो इस तरफ लिखा है हमने, उस तरफ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो एंडोथर्मिक रिएक्शन में डेल्टा एच राइट साइड में शो करने से माइनस का शो किया जाएगा, ठीक है, इंथैल्पी ऑफ रिएक्शन। चलिए अगला रिएक्शन हमारा क्या है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ये हम पहले भी देख चुके हैं, एसिड बेस रिएक्शन है ये, ठीक है, क्या है ये, एसिड बेस रिएक्शन, ठीक, ओके जी। तो क्या होता है देखते हैं। The reaction of an acid with a base to form salt and water. किसी एसिड का रिएक्शन बेस के साथ जिसमें कि क्या है, एक सॉल्ट बन जाए और साथ में वाटर बन जाए, क्या कहलाता है ये, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। और ऐसे रिएक्शन में नॉर्मली हीट एनर्जी बाहर निकलती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शंस होते हैं ये, ठीक। अब ध्यान देंगे इंपॉर्टेंट, एसिड हमारा एक आयनिक कंपाउंड है, बेस भी आयनिक कंपाउंड है। हम पहले पढ़ चुके हैं एसिड बेस थ्योरीज में, एसिड एक ऐसा सब्सटेंस है जो पानी में डालने पर आयंस में डिसोसिएट हो जाता है। तो एक्चुअल में देखो ये एसिड है HCl। गौर से सुनना भी एक बहुत एक मॉडर्न डेफिनेशन बताऊंगा मैं आपको, न्यूट्रलाइजेशन की तो पुरानी हो गई डेफिनेशन, ठीक है, हायर क्लासेस में अच्छी वाली डेफिनेशन है तो वो बताता हूं। तो ये हमारा एसिड है एक्वेस, जैसे ही पानी में डाला तो पानी में डिसोसिएट हो जाएगा आयंस के रूप में, तो दो आयंस कौन से बनेंगे, H प्लस और Cl। तो ये जो है पानी के रूप में इस फॉर्म में है, H प्लस और Cl माइनस आयन। बेस हमारा स्ट्रॉन्ग बेस है, इसको भी पानी में डाला तो ये भी डिसोसिएट होगा आयंस के रूप में, तो Na प्लस आयन OH माइनस। तो एक्चुअल में इन दोनों के सॉल्यूशन में चार प्रकार के आयंस है, अलग अलग है फिलहाल कंटेनर में। जैसे हमने मिक्स किया तो चारों आयंस जब एक साथ आ गए ना, तो पता क्या होगा, Na और Cl आयन इकट्ठे होकर सॉल्ट बना देंगे, तो ये NaCl बन गया और साथ में वाटर बन गया। अब NaCl भी हमारा आयनिक कंपाउंड है, इसको पानी में डालते हैं तो पानी में घुल जाता है, तो ये जो चीज है ये वाटर के प्रेजेंस में डिसोसिएट हो जाएगा आयंस में और ये Na प्लस और Cl माइनस के रूप में रहेगा।
पानी एज इट इज रहेगा। तो ओवरऑल जो ऊपर वाला रिएक्शन है इसमें ये HCl, NaOH और NaCl वाटर सॉल्युबल है, तो ये जो चीज है एक्वियस का मतलब ये इन दो आयंस के रूप में है, ये इन दो आयंस के रूप में, ये इन दो आयंस के रूप में, वाटर ऐसा कैसा रहेगा। तो ओवरऑल नेट रिएक्शन क्या हुआ, देखो यहाँ पे चार प्रकार के आयंस हमने मिक्स किए और रिजल्ट क्या निकला, दो प्रकार के आयंस फिर बचे और H प्लस और OH मिलके क्या बन गया, वाटर। तो कुल मिला के बात ये हो रही है Na प्लस और Cl माइनस आयन में तो बदलाव आया ही नहीं है ना, ये तो अभी भी घुले हुए, पहले भी घुले हुए थे। तो सिर्फ जो वाटर बनाने वाले आयंस हैं मतलब H प्लस और OH आयंस, इनके जुड़ने से पानी बन गया। तो ये बोलेंगे हम आयोनाइज्ड वाटर, वाटर तो है लेकिन आयन के रूप में है, और ये अनआयोनाइज्ड वाटर मतलब कंबाइंड फॉर्म में। तो कुल मिला के न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होता है, ये आयोनाइज्ड वाटर से अनआयोनाइज्ड वाटर बनने की प्रक्रिया होती है सिर्फ। समझ में आ गया? तो hence neutralization just involves formation of unionized water, मतलब ये रहा बिना आयन वाला, ठीक है, फ्रॉम आयोनाइज्ड वाटर मतलब वाटर के जो दो पट, जो पार्टिसिपेंट आयंस होते हैं वो कॉन्स्टिट्यूएंट आयंस होते हैं वो, तो इनके जुड़ने से ये बनता है। तो ये होता है जस्ट, समझ में आ गया। और बाकी आयंस में कोई प्रभाव नहीं पड़ता, सॉल्ट के आयंस वो के वो पहले भी थे, वो बाद में भी हैं, ठीक। अब इंपॉर्टेंट हम पढ़ चुके हैं, एसिड बेस हमारे स्ट्रांग भी होते हैं और वीक भी होते हैं, ठीक। तो जो हमारा सॉल्ट है उसका जो केमिकल नेचर है वो डिपेंड करता है कि हमने एसिड और बेस कैसा लिया है। अब ध्यान से सुन लेंगे, यदि मैं एसिड और बेस दोनों ही स्ट्रांग ले लेता हूं, स्ट्रांग एसिड स्ट्रांग बेस, तो सॉल्ट न्यूट्रल बनता है। दोनों स्ट्रांग है तो कैंसिल कर देंगे, सॉल्ट क्या बनेगा, न्यूट्रल, और साथ में वाटर बनेगा। और न्यूट्रल सॉल्ट होता है तो सॉल्यूशन का पीएच होगा सेवन। समझ में आ गया, हम पढ़ चुके हैं ये पीएच वैल्यू। अब एसिड स्ट्रांग ले लिया, बेस हमने ले लिया वीक, इसका मतलब है यहां पे H प्लस आयंस बहुत ज्यादा है और OH आयंस कम है। तो मान लीजिए H प्लस आयंस तो 100 है और OH आयन 20 है, तो 20 OH आयन के साथ में 20 H प्लस रिएक्ट करके 20 वाटर बना देंगे और 80 H प्लस अभी शेष बच जाएंगे। तो जो सॉल्ट है उस सॉल्यूशन के अंदर बहुत सारा H प्लस आयन शेष रहेगा जो उसको एसिडिक गुण देगा। समझ में आ गया? तो सॉल्ट जो बन गया वो एसिडिक सॉल्ट बनेगा, उसमें बहुत सारे H प्लस आयंस भी मौजूद होंगे because of the strong acid. समझ में आ गया? तो यहाँ पे सीधी बात है, जो स्ट्रॉन्गर वाला पार्ट है, जो स्ट्रॉन्गर वाला पार्ट है वो अपना गुण दे जाएगा सॉल्ट को। अगर एसिड स्ट्रॉन्ग है तो एसिडिक हो जाएगा सॉल्ट, बेस स्ट्रॉन्ग होता है तो बेसिक हो जाता है सॉल्ट। समझ में आ गया? तो यहाँ पीएच अगर एसिडिक सॉल्ट है तो इस सॉल्यूशन का पीएच सेवन से कम हो जाएगा एसिडिक रेंज में। अब अगर एसिड वीक है तो H प्लस आयंस कम है और बेस स्ट्रॉन्ग है तो OH आयंस बहुत ज्यादा है, तो कम H प्लस आयन को कम OH आयंस जुड़ करके न्यूट्रलाइज कर देगा और फालतू के जो OH आयंस है उसको बेसिक नेचर देते हैं। तो सॉल्ट यहाँ बेसिक हो जाएगा, pH will be more than seven. और अगर दोनों वीक होते हैं, जैसे दोनों स्ट्रॉन्ग थे दोनों वीक होंगे, दोनों ही कम है, परफेक्टली न्यूट्रलाइज कर देंगे, will get neutral salt, pH will be seven. समझ में आ गया? तो सीखा हमने क्या, अगर दोनों स्ट्रांग हैं acid and base, we will get neutral salt, pH seven. दोनों वीक हैं, again will get neutral salt, pH will be seven. और अगर दोनों में से एक स्ट्रांग है, एसिड स्ट्रांग है एसिडिक सॉल्ट, बेस स्ट्रांग है बेसिक सॉल्ट। एसिडिक में पीएच लेस देन सेवन, बेस में पीएच मोर देन सेवन। क्लियर है?
चलिए नेक्स्ट हमारा है रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल रिएक्शन। तो रिवर्सिबल रिएक्शन क्या होता है? एक ऐसा रिएक्शन जो कि दोनों ही दिशाओं में प्रोग्रेस करता है। मतलब कि मान लीजिए रिएक्टेंट्स हैं, वो रिएक्ट, रिएक्ट करके प्रोडक्ट बनाते हैं, प्रोडक्ट वापस रिएक्ट करके रिएक्टेंट बना देता है। समझ में आ गया? तो शुरुआत में तो एक ही दिशा में होता है, लेकिन थोड़ी देर बाद उल्टा रिएक्शन भी शुरू हो जाता है। दोनों ही दिशाओं में ये प्रोग्रेस करता है। The reactions that proceed in both the directions, समझ में आ गया? वो रिएक्शंस जो दोनों ही दिशाओं में प्रोग्रेस करते हैं, that is forward and backward, are called reversible reactions. उनको कहते हैं हम reversible reactions. Once the reactants start forming products, एक बार रिएक्टेंट्स ने रिएक्ट करके प्रोडक्ट बनाना चालू कर दिया तो कुछ क्वांटिटी एक बार बन गई ना प्रोडक्ट की थोड़ी बहुत भी, तो वो प्रोडक्ट्स आपस में रिएक्ट करके वापस से क्या कर देते हैं, रिएक्टेंट बना देते हैं। तो लिखा है देखो, the products on attaining a particular concentration, कुछ क्वांटिटी थोड़ी बहुत बन जाती है ना तो वो आपस में रिएक्ट वापस करने लगते हैं, and they react to give back the reactant. समझ में आ गया? तो पूरी तरह से ना तो रिएक्टेंट खत्म होते हैं ना पूरी तरह से प्रोडक्ट, दोनों तरफ से चलता रहता है मामला। समझ में आ गया? Such reactions never go to completion, कभी भी खत्म नहीं होते, ना तो कभी पूरा रिएक्टेंट खर्च होगा ना कभी पूरा प्रोडक्ट खर्च होगा। मतलब दोनों तरफ से ये कम हो जाएगा तो वो ज्यादा हो जाएगा, फिर वो कम होने लगेगा, ये ज्यादा हो जाएगा, दोनों तरफ ये अनंत काल तक चलता रहेगा, तो इनका कभी एंड होता ही नहीं है। समझ में आ गया? Virtually they are never completed, they never go to completion. Clear? Such reactions never go to completion and both reactants and products are always present in the reaction mixture. दोनों ही चीजें हमेशा विद्यमान रहती है रिएक्शन मिक्सचर में, और इसलिए इस प्रकार के रिएक्शंस को हम रिप्रेजेंट करते हैं डबल एरो से, पहले भी बता चुका हूं मैं, ठीक है। तो सिंबॉलिकली इसको रिप्रेजेंट करेंगे A plus B, A plus B, ठीक है, आ, ये रिएक्ट करके C प्लस डी बना रहा है, सी और डी आपस में रिएक्ट करके वापस ए प्लस बी बनाएंगे। तो अब यहां पे देखो ए और बी रिएक्ट करते हैं और दो नई प्रकार की चीजें बना रहे हैं, सी और डी, ये तो है फॉरवर्ड रिएक्शन इस दिशा में, और थोड़ी देर बाद जब सी और डी कुछ मात्रा में बन जाएगा तो सी और डी वापस रिएक्ट करके ए और बी बनाएंगे। तो देखो ये उल्टा, सी और डी रिएक्ट करके वापस क्या बना रहा है, ए और बी बना रहा है, तो ये बैकवर्ड रिएक्शन है। समझ में आ गया कि नहीं क्या? तो सी और डी वापस रिएक्ट करके क्या बना रहा है, ए और बी। तो इन दोनों को इकट्ठा हम ऐसे लिखते हैं, डबल एरो से लगाते हैं। तो कुछ हमारे एग्जाम्पल्स हैं, हम पहले कर चुके हैं एडिशन में, कॉम्बिनेशन में, अमोनिया वाला एग्जाम्पल किया था हमने, ठीक है, एच टू आई टू वाला एग्जाम्पल किया था, तीन चार हमारे एग्जाम्पल्स हैं वो देख लेते हैं हम। हाइड्रोजन को रिएक्ट किया आयोडीन से, आयोडीन सॉलिड है, हाइड्रोजन गैस है, तो हाइड्रोजन आयोडाइड बनता है, ये अनस्टेबल कंपाउंड है, थोड़ी देर में टूट टाट के वापस हाइड्रोजन और आयोडीन गैस, हाइड्रोजन गैस और आयोडीन बन जाता है। तो ये क्या है, रिवर्सिबल रिएक्शन है। ये टू है तो दोनों तरफ यहाँ टू लग जाएगा, ठीक है कि नहीं क्या। उसके बाद nitrogen reacts with hydrogen, nitrogen को रिएक्ट किया किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ में, तो क्या बनेगा, अमोनिया। तो ammonia again break down to form nitrogen gas and hydrogen gas. तो ये भी क्या है, एग्जांपल रिवर्सिबल रिएक्शन का है, ठीक है। और यहाँ पे अगर इसको हमको तेजी से कैरी आउट करवाना है तो हमको आयरन चाहिए, और आयरन की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए हमको, ये तो कैटलिस्ट है आयरन, और आयरन को और ज्यादा इसकी एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए हम एक और सब्सटेंस यूज करते हैं जो कहलाता है कैटालिटिक प्रमोटर। इसको डिस्कस करेंगे कैटलिस्ट वाले टॉपिक में। मॉलिब्डेनम, क्या है ये? एमओ मॉलिब्डेनम, दोनों मेटल्स हैं, ठीक है कि नहीं क्या? So nitrogen reacts with hydrogen to form ammonia, this is also an example of reversible reaction. Double arrow से लगाना। इसी प्रकार से सल्फर डाइऑक्साइड, इसको और ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जलाते हैं तो हमको एक और गैस मिलती है सल्फर ट्राइऑक्साइड, ठीक है। बैलेंस कर लेंगे, यहाँ पे एस एक, एस एक बराबर ये ऑक्सीजन यहाँ पे दो है, यहाँ पे दो चार है टोटल, यहाँ पे तीन है तो ऑड है, तो यहाँ पे टू से इंटू कर देंगे तो इवन हो जाएगा, तो छह हो गया ऑक्सीजन। अभी देखो सल्फर दो, तो यहाँ दो लगा देंगे, तो यहाँ पे टोटल चार ऑक्सीजन और दो छह, छह बराबर हो जाएगा मामला, ठीक है। यहाँ पे कैटलिस्ट है vanadium pentoxide V two O five, तो इसके प्रेजेंस में रिएक्शन थोड़ा सा जल्दी हो जाता है, अदरवाइज रिवर्सिबल रिएक्शन बहुत स्लो होते हैं, बहुत लंबा समय लगता है, ना तो ये पूरा खत्म होता है ना ये पूरा खत्म, बस चलते रहते हैं दोनों तरफ से, ठीक है। तो कैटलिस्ट डालते हैं हम नॉर्मली। उसके बाद अभी थोड़ी देर पहले हमने एस्टरिफिकेशन देखा था, इथेनोइक एसिड और इथेनॉल अल्कोहल, तो इनसे जो एस्टर बनेगा क्या, C H three C O O, यहां से ओ एच हट जाएगा, यहां से एच हट जाएगा, तो C H three C O O और यहां पे फिर O C H two C H three ester. ये भी क्या है, रिवर्सिबल रिएक्शन है। तो इसको भी हम अगर मिनरल एसिड के प्रेजेंस में कराते हैं तो थोड़ा सा तेज हो जाता है, अदरवाइज ये एस्टर टूट टाट के वापस पानी के साथ जुड़ के ये एसिड और अल्कोहल बना देता है, एस्टर इजीली डिसोसिएट्स। तो ये भी क्या है, बोथ वे रिएक्शन होता है। तो ये कुछ हमारे एग्जांपल्स हो गए रिवर्सिबल रिएक्शंस के, ठीक है। बहुत जरूरी चीज ध्यान रखना बच्चों, रिवर्सिबल रिएक्शंस जो होते हैं ना, इनको हमेशा बंद कंटेनर में किया जाना चाहिए। बंद कंटेनर का मतलब मैं बता दूं क्या है, मान लो हमने नाइट्रोजन को रिएक्ट किया हाइड्रोजन के साथ में और क्या बना, अमोनिया, और ये अमोनिया उड़ गया, अब उड़ के गायब ही हो गया, तो फिर रिएक्ट करने के लिए बचा ही नहीं है वो, समझ में आ गया। इसी प्रकार से SO2 और O2 को रिएक्ट कराया, SO3 बन गया, ये गैस है भग जाएगा, तो फिर वापस रिएक्ट कैसे करेगा, तो उसको हमको बंद कंटेनर में रखना पड़ता है, ठीक है। तो रिवर्सिबल रिएक्शन हमेशा बंद कंटेनर में होते हैं और जो इरिवर्सिबल है वो होते हैं ओपन कंटेनर में। समझ में आ गया। चलिए तो देखेंगे अगला इरिवर्सिबल रिएक्शंस क्या होते हैं। The reactions that proceed in a single direction, मतलब जो एक ही दिशा में प्रोग्रेस करते हैं, मतलब केवल और केवल फॉरवर्ड डायरेक्शन में only, and get completed after some time, और कुछ समय के बाद में ये खत्म हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं, पूरा रिएक्टेंट कन्वर्ट होकर प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। ये रिएक्शंस कहलाते हैं इरिवर्सिबल रिएक्शंस, ठीक है। In such reactions all of the reactants get converted into the products, सारे के सारे रिएक्टेंट्स जो हैं वो खत्म हो जाएंगे और किस में बदल जाएंगे, प्रोडक्ट्स में। और एक बार सारे रिएक्टेंट खत्म हो गए तो कुछ समय के बाद में रिएक्शन धीरे हो जाता है और फिर बंद हो जाता है, स्टॉप हो जाता है। तो रिवर्सिबल रिएक्शन कभी बंद नहीं होते, जबकि ये क्या हो जाते हैं, कुछ समय बाद में बंद हो जाते हैं। समझ में आ गया। और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं सिर्फ एक कंप्लीट एरो जो कि राइट साइड में पॉइंटिंग होगा, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में एरो लगाते हैं बैलेंस केमिकल इक्वेशन में, ठीक है। चलिए कुछ एग्जांपल, कार्बन को जलाया, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में CO2 मिला, ये हमारा इरिवर्सिबल रिएक्शन है, CO2 से वापस कार्बन ऑक्सीजन नहीं बनेगा। इसी प्रकार से जो हमारा न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, HCl और NaOH को मिक्सअप किया तो NaCl और H2O बनेगा। अब NaCl और H2O को मिला करके हम ये एसिड और बेस नहीं बना पाएंगे। मीथेन को जलाया ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, CO2 वाटर बनेगा, हीट बनेगी, CO2 और वाटर को पकड़ करके वापस मीथेन नहीं बनाया जा सकता। तो ये सारे के सारे कैसे एग्जांपल्स हो गए, इरिवर्सिबल। और मैं बता चुका हूं इरिवर्सिबल में ये ओपन कंटेनर्स कंटेनर्स में होता है। अब कार्बन को जला दूं, कोयला ये ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जला दूं, CO2 बन के उड़ जाएगा। अब CO2 जब उड़ी गई, बची नहीं है, तो रिएक्ट क्या करेगी, समझ में आ गया? इसी प्रकार से ये देखो, मीथेन को जला ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, CO2 बना, वाटर बना, ये गैसेस हैं उड़ जाएंगी तो बचेंगी नहीं, तो वापस ये नहीं मिल पाएगा। ठीक है कि नहीं क्या? तो इसेंशियल प्रॉपर्टी क्या है रिवर्सिबल रिएक्शंस की? जो रिवर्सिबल रिएक्शंस होते हैं वो बंद कंटेनर में होते हैं, जबकि इरिवर्सिबल होते हैं ओपन कंटेनर में। समझ में आ गया? तो essential property of reversible reactions, they always take place in a closed container. ये हमेशा बंद कंटेनर में होते हैं रिवर्सिबल पहले वाला केस। और जो इरिवर्सिबल रिएक्शंस हैं ये खुले में हो सकते हैं, एक आधा अगर हमारा प्रोडक्ट लूज भी हो गया तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, रिवर्स डायरेक्शन में ये नहीं होते हैं। क्लियर है? तो ये था बच्चों हमारा रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल रिएक्शंस। तो बच्चों आठ प्रकार के केमिकल रिएक्शंस, पहला कॉम्बिनेशन या एडिशन, दूसरा डिकम्पोजिशन या डिसोसिएशन, तीसरा डिस्प्लेसमेंट जिसमें दो प्रकार देखे, simple and double displacement, double वाले को ही हम प्रेसिपिटेशन रिएक्शन बोलते हैं। फिर उसके बाद हमने क्या देखा, हमने देखा स्लो एंड फास्ट रिएक्शन देखा, उसके बाद हमने क्या देखा, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन देखा, फिर हमने क्या देखा, रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल रिएक्शंस देखा हमने, ठीक है कि नहीं क्या? हाँ, तो ये सारे के सारे जो रिएक्शंस हैं ये हम देख चुके हैं। अब इसके बाद हम एक और लास्ट रिएक्शन हमारा टाइप रह गया है रिडॉक्स रिएक्शन, ठीक है कि नहीं क्या? तो इसको हम थोड़ा सा, ये टिपिकल बड़ा टॉपिक है, इसके लिए पूरा मेरे को डिटेल और थोड़ा देना पड़ेगा, टाइम ज्यादा लग जाएगा, वीडियो लेंदी हो जाएगा। तो आज यहां तक आप इस वीडियो में समझे, समझ के इसको अच्छे से नोटबुक में नोट कर लेंगे, बैलेंसिंग बहुत अच्छे से सीख लेंगे, फॉर्मूला मेकिंग अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। रिएक्टिविटी सीरीज को गौर से समझ लेंगे, ठीक, पिछले वाले चैप्टर में जाकर के, ठीक। तो नेक्स्ट वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे डिटेल में रिडॉक्स रिएक्शन क्या होता है। उससे पहले आपको मैं समझाऊंगा कॉन्सेप्ट ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे नापते हैं, ये वैलेंसी किस प्रकार से ऑक्सीडेशन स्टेट से डिफरेंट है, और एक बार ये निकालना सीखेंगे, उसके बाद समझेंगे ऑक्सीडेशन क्या होता है, रिडॉक्स रिडक्शन रिएक्शन क्या होता है और इनमें क्या फर्क होता है और किस प्रकार से हम क्या है हम रिडॉक्स रिएक्शन की पहचान कर सकते हैं। और फिर इसके बाद एक और वीडियो बनेगा जिसमें आएगा कैटलिस्ट वाला टॉपिक, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, समझ के सारे नोट्स अच्छे से तैयार कर लेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thanks for watching.